और इस वक्त की बड़ी खबर आपको बता रहा है किसानों ने गाज़ेपूर बॉर्डर नेशनल हाइवे 24 पर सर्विस लेन को खोल दिया है आपको बताएं मुर्गा मंडी की तरफ जाने वाली सर्विस लेन को खोल दिया गया है आपको बता दें किसानों ने गाज़ेपूर बॉर्डर पर सबसे पहले यही पर रास्ता जाम किया था और सुप्रेम कोट की फटकार के बाद अब वो रास्ते पर आने लगे हैं और आज ये सर्विस लेन एनिश 24 की खाली कर दी गई है जो सर्विस लेन गाज़िपूर मुर्गा मंडी की तरफ से जाती थी तो देखें सुप्रेम कोट ने पटकार लगाई है सुप्रेम कोट ने बार बार कहा दूसरी बार यही कहा कि अगर जो लोग आंदोलन कर रहे हैं जो किसान आंदोलन कर रहे हैं अगर उनका आधिकार है आंदोलन करना प्रोदर्शन करना तो फिर जो लोग सफर कर रहे हैं तमाम लोग जिनके घर वहाँ पर थे जिनके रोजमर्रा की चीज़े इस आंदोलन की वज़े से प्रभावित हुई है उनका भी अधिकार है अगर आपका अधिकार है तो और इसलिए 7 दिसंबर को बेराल अगली सुनवाई होगी लेकिन उससे पहले ही सुप्रेम कोट ने फटकार लगाई और फिर आंदोलन जीवियों को अकल आ गई है और इसलिए जो सर्विस लेंथी वो खाली कर दी गई है